Hello trainees, how are you all? Welcome back to our channel brainy trainee. मैं हूं संदीप और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class 10 cbse board का Blue Print, वो भी मैथ्स स्टैंडर्ड का। मैथ्स बेसिक में ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ, अगर नहीं देखा तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये वीडियो, इस वीडियो में मैं आपको Blue Print बताऊंगी मैथ्स स्टैंडर्ड का, जो आपके 2021 में अभी आपके एग्जाम्स होने हैं, ये उसका Blue Print है। cbse board ने अपनी official website पे जो 9 अक्टूबर को एक सैम्पल Question पेपर्स हर सब्जेक्ट के अपलोड किए थे, तो मैथ्स स्टैंडर्ड का Sample Question Paper मैंने जब देखा, जब एनालाइज किया, तो पेपर को देख के ये Blue Print तैयार किया गया है कि हर चैप्टर में से आपको कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आ रहे हैं एग्जाम में और वो कितने कितने मार्क्स के होंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, स्किप इसको बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आप वीडियो को एंड तक देखेंगे तभी आप, आपको समझ में आएगा कि हर चैप्टर में से कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में आने वाले हैं। और कोई भी पीडीएफ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नहीं देने वाली, तो लास्ट में मैं आपको टाइम दे दूंगी जहां से आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे और फिर वो आप अपने बुक के फ्रंट पेज पे या तो उसको स्टेपल कर लेना या किसी पेज पे नोट डाउन करके फिर उस पेज को अपनी फ्रंट बुक की फ्रंट पेज पे स्टेपल कर लेना। तो let's get started to train our brain. तो ये मैथ स्टैंडर्ड का Blue Print है। जैसे आप देख रहे हैं कि ये 15 चैप्टर्स मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, ये एनसीईआरटी बुक से मैंने लिखे हैं सारे, क्योंकि cbse board वाले स्टूडेंट्स एनसीईआरटी बुक को ही फॉलो करते हैं और आपका एग्जाम भी एनसीईआरटी बुक से ही आता है। तो चैप्टर नंबर 1 पे चलें, रियल नंबर्स पे। तो यहाँ पे आपको 1 मार्क में 1 क्वेश्चन आएगा, 1 क्वेश्चन आपको 2 मार्क में आएगा और 1 क्वेश्चन ही आपको 3 मार्क में आएगा। 5 मार्क में आपको कोई क्वेश्चन नहीं आएगा और टोटल रियल नंबर्स में से आपको कितने मार्क्स का पेपर आएगा वो होगा टोटल 6 मार्क्स का। तो अगर आपने चैप्टर नंबर 1 रियल नंबर्स कर लिया, अच्छे से कर लिया, तो आपके 6 मार्क्स ये तो पक्का हो जाएंगे। उसके बाद चैप्टर नंबर 2 पॉलिनोमियल्स पे चले तो पॉलिनोमियल्स में एक तो क्वेश्चन आपको आएगा 1 मार्क का, उसके बाद दूसरा क्वेश्चन आपको आएगा 4 मार्क का, मीन्स की वो होगा सी, सी मीन्स की केस स्टडी क्वेश्चन होगा। तो अब केस स्टडी क्वेश्चन क्या होते हैं वो आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे, क्योंकि Sample Question Paper तो आप सबने देख लिया होगा, उसके ऊपर भी मैंने वीडियोस बनाई हुई थी। तो एक बार फिर से बता देती हूँ कि इस साल जो अब आपके 2021 में फाइनल एग्जाम्स होने हैं तो उसका पेपर का पैटर्न cbse board ने चेंज कर दिया है। इस साल आपको केस स्टडी क्वेश्चंस भी आने वाले हैं और वो केस स्टडी क्वेश्चंस क्या होंगे कि आपको 4, तो टोटल आपको 4 केस स्टडी क्वेश्चंस आएंगे, क्वेश्चन नंबर 17, 18, 19 एंड 20। तो हर एक केस स्टडी क्वेश्चन में टोटल 5 एमसीक्यूज आपसे पूछे जाएंगे, जिसमें से आपको एनी 4 अटेम्प्ट करने हैं और वो हर एक एमसीक्यू क्वेश्चन 1 मार्क का होगा। तो इट मीन्स कि एक केस स्टडी क्वेश्चन आपको कितने मार्क्स का आएगा, 4 मार्क्स का। तो यहाँ पे मैं वही बता रही हूँ कि पॉलिनोमियल्स में आपको 1 क्वेश्चन केस स्टडी का आएगा, इट मीन्स उसमें आपने 4 एमसीक्यूज अटेम्प्ट करने हैं, तो 4 मार्क का ये हो गया। 1 मार्क में आपको 1 क्वेश्चन आएगा, उसके बाद 2 मार्क्स में एक 1 क्वेश्चन आएगा, 3 मार्क्स में भी 1 क्वेश्चन आएगा।
तो टोटल पॉलिनोमियल्स में से आपको एग्जाम 10 मार्क्स का आएगा। तो आप देखें पॉलिनोमियल चैप्टर भी बहुत इजी है, उसमें से वैसे भी डिवीजन एल्गोरिदम हट चुका है cbse board का, तो बहुत छोटा सा चैप्टर वो रह गया है। इतना इंपॉर्टेंट, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे भी मैंने वीडियो बनाई है, क्योंकि अगर आप वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो देख लेना तो I am sure मैं डेडली कह सकती हूँ कि उसमें से उन क्वेश्चंस के अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना तो आप पॉलिनोमियल्स का फाइनल एग्जाम में एक भी क्वेश्चन मिस नहीं करेंगे। तो आप सोचें कि ये 10 मार्क्स तो आपके पक्का। रियल नंबर्स पे भी मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो बनाई है, तो प्लीज़ उनके सबके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर नहीं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कहीं लिंक मिलेगा तो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे, तो प्लेलिस्ट में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की एक प्लेलिस्ट मैंने बनाई है जिस पे मैंने जिस जिस चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनाए हैं उसकी वीडियो मैंने उस प्लेलिस्ट में डाली हुई है, तो आप उस उन वीडियोज़ को ज़रूर देख लेना, क्योंकि वो मैंने बोर्ड को बोर्ड एग्जाम के लास्ट कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस उठा के ही उसके ऊपर मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनाए हुए हैं। तो नेक्स्ट चैप्टर पे चलते हैं, chapter number 3 linear equations in two variables. इसमें आपको वन वन मार्क के 2 क्वेश्चंस आएंगे, उसके बाद वन वन क्वेश्चन आपको 5 मार्क में आएगा। तो चैप्टर नंबर 3 में से आपको टोटल पेपर आएगा 7 मार्क्स का। उसके बाद चले चैप्टर नंबर 4 क्वाड्रेटिक इक्वेशंस में, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशंस में आपको वन वन मार्क के सिर्फ 2 क्वेश्चंस आएंगे, उसके बाद आपको कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपको सिर्फ 2 मार्क्स में आएगा। तो आप खुद से सोच लें, 2 क्वेश्चंस आपको आने वो भी वन वन मार्क में, तो वो किस तरह के क्वेश्चंस होंगे, बहुत जेन्युइन क्वेश्चंस होंगे। तो आप क्वाड्रेटिक को ज़्यादा टाइम मत देना, तो उसको मेन मेन ही उसका करके जाना। उसके बाद हम चले chapter number 5 arithmetic progression, तो वो भी आपके सिर्फ देखें 1 मार्क की आ रही है, सिर्फ 1 क्वेश्चन आ रहा है 1 मार्क में, उसके बाद कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा। तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन सिर्फ आपको 1 मार्क में आ रही है। तो ये 1 मार्क में सिर्फ वो क्यों दे रहे हैं, क्योंकि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन आपने स्टैंडर्ड रखा हुआ है, it means आप प्लस वन टू में जाके मैथ्स करेंगे तो मैथ्स अर्थमेटिक प्रोग्रेशन वहाँ पे आप पूरी डिटेल में पढ़ेंगे, तो वहाँ पे तो उसकी वेटेज ज़्यादा ही होगी, इसलिए उन्होंने क्लास टेंथ में इसकी वेटेज को कम कर दिया है। तो ये Blue Print जो है वो मैंने Sample Question Paper को देख के ही तैयार किया है। अलग से cbse ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे कोई Blue Print नहीं डाला, वो Sample Question Paper ही डालते हैं और वहीं से Blue Print को तैयार किया जाता है। उसके बाद हम चैप्टर नंबर 7 पे चले तो चैप्टर नंबर 6 पे चले तो ट्रायंगल्स है चैप्टर नंबर 6। तो ट्रायंगल्स में से एक क्वेश्चन तो आपको आएगा 1 मार्क का, उसके बाद एक क्वेश्चन होगा case study question. It means case study question में आपको 4 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं तो वो 4 मार्क्स के वो हो गए। उसके बाद एक क्वेश्चन आपको आएगा 3 मार्क्स का। तो ट्रायंगल्स में से पेपर कितने मार्क्स का आएगा, टोटल 8 मार्क्स का आएगा। Then chapter number 7 पे चलें कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, तो इसमें आपको 1 मार्क में कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन 4 मार्क में आपको, 4 मार्क में आपको केस स्टडी क्वेश्चन होगा, क्योंकि एक case study question equals to 4 marks मैं पहले ही बता चुकी हूँ। उसके बाद अगर आगे चले तो 2 मार्क में आपको 1 क्वेश्चन आएगा, फिर कोई क्वेश्चन नहीं है, तो आपको जो, जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री उसमें से पेपर कितना आएगा, 6 मार्क्स का आएगा।
देन उसके बाद चैप्टर नंबर एट है ट्रिग्नोमेट्री। तो ट्रिग्नोमेट्री भी आपको टू क्वेश्चंस आएंगे वन वन मार्क में, वन क्वेश्चन आएगा आपको टू मार्क में। उसके बाद थ्री मार्क फाइव मार्क में कोई क्वेश्चन नहीं है। तो ट्रिग्नोमेट्री टोटल कितने मार्क्स में आपको पेपर आएगा, फोर मार्क्स में। तो फोर मार्क्स में ही ट्रिग्नोमेट्री भी बहुत लंबा चैप्टर है, उसमें एक एक्सरसाइज तो आपकी हट चुकी है, लेकिन फिर भी जो इसकी लास्ट प्रूव दैट वाली एक्सरसाइज है वो आपको आनी है। तो वो वन मार्क में एक छोटे से सिंपल से क्वेश्चंस वो डाल सकते हैं, और उसको टू मार्क में या टू मार्क में भी प्रूफ दैट में वो क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो ट्रिग्नोमेट्री की वेटेज भी उन्होंने कम दी है क्योंकि ये भी आपको प्लस वन में पूरी डिटेल में चैप्टर आने वाला है। उसके बाद हम चले chapter number nine, some applications of trigonometry, जिसका दूसरा नाम है हाइट्स एंड डिस्टेंसेस। इसमें आपको वन मार्क में कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, टू मार्क में भी नहीं आएगा, लेकिन थ्री मार्क में वन क्वेश्चन आएगा, उसके बाद फाइव मार्क में वन क्वेश्चन आएगा। तो टोटल चैप्टर नंबर नाइन में से कितने मार्क्स का पेपर हो गया, एट मार्क्स का। उसके बाद चैप्टर नंबर हम चलें टेन पे सर्कल्स। तो सर्कल्स में आपको वन वन मार्क के टू क्वेश्चंस आएंगे, तो वन क्वेश्चन आपको टू मार्क्स का हो गया, उसके बाद कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। तो सर्कल्स में से कितने मार्क्स के आएंगे, फोर मार्क्स के। उसके बाद चले चैप्टर नंबर इलेवन कंस्ट्रक्शंस पे। तो कंस्ट्रक्शंस वन मार्क का वन क्वेश्चन और टू मार्क का वन क्वेश्चन, तो टू मार्क में भी वन क्वेश्चन हो गया, तो ये भी टोटल थ्री मार्क्स में। तो कंस्ट्रक्शन आपको सिर्फ थ्री मार्क्स में आपको कंस्ट्रक्शन में से पेपर आएगा। एरिया रिलेटेड टू सर्कल्स में कितने मार्क्स का पेपर आएगा, वन मार्क में वन क्वेश्चन और थ्री मार्क में वन क्वेश्चन, तो ये फोर मार्क का हो गया। उसके बाद हम चले थर्टीन चैप्टर पे सरफेस एरियाज एंड वॉल्यूम पे, ये भी वन मार्क में वन क्वेश्चन हो आएगा और फाइव मार्क में वन क्वेश्चन आएगा। तो टोटल सरफेस एरियाज में से कितने मार्क्स का पेपर आएगा आपको, ये आएगा आपको सिक्स मार्क्स में। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको बता दूं कि आपको जो फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस जो जिस जिस चैप्टर में से आने हैं वो कौन-कौन से आइडियाज़ आपको मिल जाए कि कौन-कौन से वो क्वेश्चंस आने के चांसेस हैं, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताए बताए तो मैं उस पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगी, ठीक है। उसके बाद हम चैप्टर नंबर फोर्टीन पे चले स्टैटिस्टिक्स पे। तो यहाँ पे वन मार्क में तो कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन केस स्टडी क्वेश्चन आएगा एक, तो वो फोर एमसीक्यू हो गए, तो फोर मार्क उसके आ गए। उसके बाद थ्री मार्क्स में टू क्वेश्चन आपको आएंगे, थ्री मार्क में टू क्वेश्चन आने हैं स्टैट्स में से। तो कितने मार्क्स को आपको स्टैटिस्टिक्स आएगा, वो टोटल टेन मार्क्स का, क्योंकि थ्री मार्क्स के टू सिक्स मार्क्स तो यही हो गए, फोर मार्क्स इसके हो गए। तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस तो आपको थ्री आने हैं, लेकिन टेन मार्क्स की वेटेज है स्टैटिस्टिक्स की, तो ये भी बहुत ज़्यादा वेटेज है। सिर्फ आपके पॉलिनोमियल्स में टेन मार्क्स आ रहे हैं और उसके बाद स्टैटिस्टिक्स में टेन मार्क्स आएंगे। उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर में हम चले probability, last chapter number fifteen, one mark में वन क्वेश्चन, उसके बाद कोई नहीं। तो प्रोबेबिलिटी भी आपको सिर्फ वन मार्क में ही आने वाली है, तो प्रोबेबिलिटी में भी आपको पूरी डिटेल में जाने की जरूरत नहीं। वैसे ये बहुत छोटा सा चैप्टर है क्लास टेंथ का, ये भी आप प्लस वन में प्लस टू में करने वाले हैं, इसलिए शायद उन्होंने इसकी यहाँ पे वेटेज कम कर दी। तो ये मैंने आपको पूरा ब्लू प्रिंट दे दिया कि हर चैप्टर में से बता दिया कि हर चैप्टर में कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको आने वाले हैं फाइनल एग्जाम में और वो कितने कितने मार्क्स के होंगे। तो आई होप आपको ये काफ़ी अब हेल्प करेगी आपकी रिविजन में।
तो अगर हम टोटल बात करें नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस की तो वन वन मार्क में ये सिक्सटीन क्वेश्चंस है। One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen and sixteen. Sixteen questions ये हो गए वन वन मार्क के, फोर क्वेश्चंस केस स्टडी के हो गए, तो ये भी टोटल सिक्सटीन क्वेश्चंस ये हो गए, तो टोटल थर्टी टू मार्क्स आपके आएंगे। वन वन मार्क के क्वेश्चन थर्टी टू मार्क्स के आएंगे। तो अगर आप ये वन वन मार्क के क्वेश्चन सारे अटैम्प्ट कर लेते हैं, वो भी अच्छे से ठीक अटैम्प्ट करते हैं, तो ये थर्टी टू मार्क्स तो आपके पक्का। आफ्टर that अगर टू टू मार्क्स पे जाएं तो टोटल आपको नंबर ऑफ क्वेश्चन सिक्स होंगे, तो वो ट्वेल्व मार्क्स में आएंगे। थ्री मार्क में चले तो नंबर ऑफ क्वेश्चन थ्री मार्क्स के सेवन होंगे, तो वो टोटल ट्वेंटी वन मार्क्स के हो गए। फाइव मार्क में आपको सिर्फ तीन क्वेश्चन आएंगे और वो फाइव फाइव मार्क के होंगे, तो टोटल इसके फिफ्टीन मार्क्स हो गए। इन सबको अगर प्लस करें, थर्टी टू मार्क्स को, ट्वेल्व को, ट्वेंटी वन को और फिफ्टीन को, तो टोटल कितने मार्क्स हो गए, एट्टी मार्क्स। और अगर हम इस साइड पे जाएं जहाँ पे ये मैंने बताया कि हर चैप्टर में से आपको कितने मार्क्स का पेपर आएगा, तो इन सबको भी प्लस करें तो ये भी कितना बनता है, एटी मार्क्स। तो ये पूरा Blue Print जो मैंने आपको दे दिया है एनसीईआरटी बुक में से, क्योंकि पेपर आपको फाइनल एग्जाम एनसीईआरटी बुक में से ही आने वाला है। तो अगर यूनिट वाइज की बात करें तो यूनिट वाइज पे प्रॉपर मैंने अलग से एक वीडियो बनाई हुई है जिस पे मैंने बताया है कि हर यूनिट में से आ, हर यूनिट में कितने कितने चैप्टर्स आते हैं और वो कितने कितने मार्क्स का आपको पूरा यूनिट कवर करता है। तो अगर आप पूरी डिटेल में वो वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो थोड़ा सा मैं आपको ब्रीफली इस वीडियो में भी बता देती हूँ कि जो रियल नंबर चैप्टर नंबर वन है वो पूरा एक यूनिट कवर करता है, उसमें और कोई भी चैप्टर नहीं है, तो वो आपको सिक्स मार्क्स में यूनिट वन आता है। उसके बाद chapter number two, three, four and five, ये चार चैप्टर्स जो है ये यूनिट टू को कवर करते हैं, तो यूनिट टू टोटल ट्वेंटी मार्क्स का होता है, तो ट्वेंटी मार्क्स ये हो गए। उसके बाद यूनिट थ्री पे जाएं तो यूनिट थ्री कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है, तो ये भी सिर्फ एक ही चैप्टर कवर करता है यूनिट थ्री, तो ये आपको सिक्स मार्क्स में यूनिट थ्री आता है। यूनिट फोर में जाएं तो यूनिट फोर में एक तो ये चैप्टर हो गया ट्रायंगल्स, उसके बाद ये दो चैप्टर आ गए, यहाँ से अगर हम देखें सर्कल्स एंड कंस्ट्रक्शंस, तो ये टोटल आपको आएंगे फिफ्टीन मार्क्स के तीन चैप्टर, यहाँ से एट, ये फोर और ये थ्री, ये मैंने ब्रैकेट पे लिखा हुआ है। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट यूनिट में जाए, यूनिट फोर के बाद यूनिट फाइव में, तो यूनिट फाइव में trigonometry and some applications of trigonometry आता है, जो आपको टोटल ट्वेल्व मार्क्स में आने वाला है। उसके बाद यूनिट नंबर सिक्स में जाएं, वो होगा आपका area related to circles and surface areas and volumes, तो ये टोटल टेन मार्क्स कवर करता है यूनिट सिक्स, और यूनिट सेवन लास्ट है स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी, तो ये टोटल इलेवन मार्क्स कवर करता है। तो अगर हम इनके भी वेटेज को प्लस आपस में कर लें, ये सिक्स को, ट्वेंटी को, उसके बाद इस सिक्स को, ट्वेल्व को, फिफ्टीन को, टेन को, इलेवन को, ये भी एटी मार्क्स ही बनते हैं। इस तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और सबसे बड़ा काम है इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स को, ताकि उन्हें भी पता चल सके कि हर चैप्टर में से कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने कितने मार्क्स के आ रहे हैं, ताकि वो भी अपनी अच्छे से रिवीजन कर सके। तो अगर आप इस पैटर्न को फॉलो करेंगे, इस तरह से अपनी रिवीजन स्टार्ट करेंगे, आपके नाइन्टी प्लस तो आ ही जाएंगे।
बस आपको यही काम करना है कि इसका प्रिंट आउट पेज निकाल लें, तो या तो इसका एक आप इसको एक पेज पे नोट डाउन कर लें और उसको इंडेक्स पेज पे लगाना मत भूलें, ताकि जब भी आप किसी चैप्टर की रिवीजन करनी स्टार्ट करें तो साथ में आप देख लें कि इस चैप्टर की वेटेज क्या है और इसमें कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो वो आपकी रिवीजन में बहुत ज़्यादा आपकी हेल्प करेंगे। तो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।